And here we go. This is Sierra Sharma Mentor for CA Foundation Accounts. कैसे हो राजा? All well and said. So finally वो स्ट्रैटेजी जिसका आपको इंतजार था, सर 60 दिन की रिवीजन स्ट्रैटेजी बता दो कि हम जून 2024 में फोड़ के आ जाए। अरे भाई साहब सिंपल बता रहा हूं, ये चीजें फॉलो करोगे लाइफ में सुकून आएगा। सबसे पहले, सबसे पहले आपका सीक्वेंस क्या होना चाहिए पढ़ने का, ठीक है राजा। जब अब मैं ये अज्यूम कर रहा हूं कि आपने सारे लेक्चर्स देख लिए, अभी तक आपका सिलेबस खत्म हो चुका है, और सिलेबस खत्म नहीं हुआ है अगर, और अगर सिलेबस फॉर एनी रीजन खत्म नहीं हुआ है तो पहले सिलेबस खत्म करो, उसके बाद ये अप्लाई करना, ठीक है राजा। सबसे पहले आपका रिवीजन का सीक्वेंस क्या होना चाहिए। हम पहले थियरी को रिवाइज करेंगे कि हम पहले प्रैक्टिकल को रिवाइज करेंगे? सबसे पहले हमारे प्रैक्टिकल पोर्शन के तरफ जाएंगे, ठीक है। पहला आपका आना चाहिए बीआरएस, दूसरा आपका रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर चैप्टर, तीसरा आपका डेप्रिसिएशन चैप्टर, चौथे पे आप क्या कवर करोगे? Company accounts. अब कंपनी Accounts के अंदर आपका सीक्वेंस क्या रहेगा? पहला share capital chapter. Share capital के बाद आप क्या डालोगे अपने जीवन में? आप यूज करोगे issue of bonus oblique right shares. ये एक नया चैप्टर है तो आप इसको अच्छे से करेंगे। फिर आप रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स करेंगे एंड फिर आप डिबेंचर चैप्टर करेंगे एंड रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर। अब आपके लिए बता दूं मेरे प्यारे राजा कि जो सीक्वेंस मैं आपको बता रहा हूं ये रिवीजन का बेस्ट सीक्वेंस है विथ माय व्यू, एंड इसी सीक्वेंस में आपके चाणक्य नीति भी प्लान की गई है। आपकी चाणक्य नीति भी सेम सीक्वेंस में प्लान की गई है कि पहले क्या, एंड ये जो प्लानिंग की है ये मार्क्स के पॉइंट ऑफ व्यू से प्लान किया गया है कि यार कौन से चैप्टर या कौन से यूनिट का ज्यादा वेटेज है। डन। इसके बाद हम आएंगे हमारे फाइनल Accounts के तरफ। फाइनल Accounts में भी आपका सीक्वेंस है। सबसे पहले आप एनपीओ को करोगे, फिर फाइनल Accounts में नॉन मैन्युफैक्चरिंग को करोगे।
फिर मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट्स एंड आखिर में इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स। आखिर में क्या करोगे आप? इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स की अकाउंटिंग। अब इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स वापस से आपके जीवन में एक नया चैप्टर आया है, तो वो नया चैप्टर है तो क्या हुआ, हम अच्छे से करेंगे, ठीक है। ये आपका सीक्वेंस हो गया। अब इसके बाद हम आएंगे हमारे पार्टनरशिप के तरफ। पार्टनरशिप में भी सीक्वेंस डिसाइडेड है। पहले आएगा आपका एडमिशन, फिर आप रिटायरमेंट और डेथ साथ में कंप्लीट करोगे, क्योंकि दोनों चैप्टर इंटरलिंक्ड है, रिटायरमेंट डेथ साथ में। फिर आपका डिसोल्यूशन, फिर आपका पार्टनरशिप में जो मिसलिनियस टॉपिक है that is fundamental and goodwill valuation. आप इस सीक्वेंस को फॉलो करोगे पार्टनरशिप करते वक्त, ठीक है राजा। अब पार्टनरशिप के बाद हमारे जो मिसलिनियस टॉपिक्स बच जाते हैं, like bills of exchange chapter, bills of exchange हो गया, इन्वेंट्री हो गया। अब मैं चाहूं तो आप यहां पे रिप्लेस कर सकते हो, पहले आप इन्वेंट्री कर लो फिर आप बिल ऑफ एक्सचेंज कर लो, जो आपकी इच्छा, आप उस सीक्वेंस में इसको अरेंज कर सकते हो, ठीक है। <coughs> और कोई टॉपिक छूट गया होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, आप वो इसके बाद प्रोसीड कर सकते हो। <coughs> ये हो गया आपका प्रैक्टिकल पोर्शन, और इसी सीक्वेंस में हम क्या टेकअप करने वाले हैं, हमारी चाणक्य नीति मोटा मोटी इसी सीक्वेंस में चलेगी। डन। अब सर आगे, आगे की बात करते हैं। ये हो गया हमारा प्रैक्टिकल पोर्शन का आगाज। और अगर चाणक्य नीति में एक हाथ दो चैप्टर गलती से अगर मैंने ऊपर डाल दिए होंगे तो मैं रिवाइज करके वापस से प्लानर बना लेंगे, बट चाणक्य नीति का भी यही सीक्वेंस रहेगा रिवाइज करने का, ठीक है राजा। फिर हम चलते हैं हमारे थियरी के तरफ। अब आपने थियरी कब करनी चाहिए? सबसे पहले थियरी राजा एग्जाम के पहले हमने दो बार देखनी चाहिए, लर्न करनी चाहिए। सर कब? पहला आपका जो थियरी का लेक्चर आपने देखना चाहिए, जो कि आपको फुल रिवीजन देगा और चाणक्य नीति के भी अंदर आएगा वो।
ये फुल रिवीजन अब कब आएगा? आप समझो कि <clears throat> मोटा मोटी मई एंड में या जून फर्स्ट वीक में आपने थियरी को पहली बार करना चाहिए अच्छे से। आपको आती पूरी है बट आप एक बार अच्छे से करोगे। अब थियरी के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर क्या है आपका? जो यूनिट नंबर अकाउंटिंग प्रोसेस जो है ना, आपका पहला पहला यूनिट है जिसके अंदर कैपिटल एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसके अंदर वो है आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। इस पे काफी फोकस किया गया है icai का पास्ट एग्जामिनेशंस में भी। उसके बाद contingent liability, contingent liability and asset, इस पे आपने ध्यान देना चाहिए। डेप्रीसिएशन की थियरी पे ध्यान देना चाहिए आपने। अब डेप्रीसिएशन के अंदर गुडविल और अमोर्टाइजेशन की भी जो थियरी होती है उस पे कंसंट्रेट करना चाहिए। उसके बाद एक जो मेरा फेवरेट टॉपिक है सिक्योरिटी प्रीमियम का यूज, ये आपको पता होना चाहिए, ये आपको लर्न होना चाहिए। ये मेरा सीक्वेंस है, इसके अलावा बाकी तो हम करेंगे ही करेंगे। तो जब मैं थियरी को रिवाइज करूंगा तो मैं इस सीक्वेंस में करूंगा और उसके बाद <clears throat> जितना बचा हुआ पोर्शन है पूरा थियरी में करूंगा। थियरी का एक वन शॉट लेक्चर आएगा आपका, जिसके अंदर हम पूरी की पूरी थियरी कवर कर लेंगे। अब थियरी में जब हम कवर करेंगे, हम एमसीक्यू कवर करेंगे, हम ट्रू एंड फॉल्स कवर करेंगे and short notes, in the sense short में लिखो, शॉर्ट आंसर्स। ठीक है राजा, ये आपका अलाइनमेंट रहेगा। अब चाणक्य नीति में जहां जहां पे आपको नोट्स देने की जरूरत है, शॉर्ट नोट्स, डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन देने की जरूरत है, वो ऑलरेडी लेक्चर्स के अंदर इनकॉर्पोरेट होके आएगी। तो ये आपका रिवीजन हुआ है। इसके साथ <clears throat> इसके साथ आपने पिछले चार अटेम्प्ट के 842 का फॉर्मूला लगा दो। पिछले आठ अटेम्प्ट के आपने पीवाईक्यू देखने हैं, पिछले चार अटेम्प्ट की आरटीपी और पिछले दो अटेम्प्ट की एमटीपी। अब पहले क्या, <clears throat> पहले icai के प्रैक्टिकल एंड सॉल्व इलस्ट्रेशंस आपने करना है। फिर जैसे जैसे ये आपका कवर हो रहा है चाणक्य नीति के अंदर पूरा का पूरा, ये पूरा का पूरा आपका किसमें कवर हो रहा है, चाणक्य नीति के अंदर। फिर जो इंपॉर्टेंट पीवाईक्यूज होंगे वो हम कवर करेंगे एक अलग सीरीज में, जो कि आपके चाणक्य नीति के साथ साथ पैरेलली चलाने की कोशिश की जाएगी। अब मैं आठ अटेम्प्ट के पीवाईक्यू नहीं करूंगा, आठ अटेम्प्ट के पीवाईक्यू आपको करने हैं, बट चाणक्य नीति के अंदर जो कवर होंगे क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट पीवाईक्यू के अंदर जो हम कवर करेंगे, ये दोनों अगर आपने कर लिया तो मोटा मोटी आपने ये चारों चीजें, तीनों चीजें कर लिया, आठ अटेम्प्ट के पीवाईक्यू, चार अटेम्प्ट के आरटीपी, दो अटेम्प्ट के एमटीपी, बिकॉज ये दोनों मोटा मोटी ये सारी चीजें कवर करेंगे। <clears throat> और अगर इक्का दुक्का कुछ क्वेश्चन छूट गया तो आप खुद से कर सकते हैं, बट अगर आपने ये दोनों चीज कर ली है भाई साहब, आपने पूरा ये सब कर लिया। तो इंपॉर्टेंट पीवाईक्यू की भी सीरीज हम अपलोड कर देंगे vishwas ca के अंदर, तो वो चीज आपको हेल्पफुल रहेगी आपके अटेम्प्ट के लिए। डन राजा? थियरी, थियरी छोड़ के नहीं जाना, बीस मार्क की आती है, अच्छे से करना। पहला मई एंड या जून के फर्स्ट वीक में करना, फिर एक बार पूरा थियरी का लेक्चर आपने एग्जाम के पहले देखना, और एग्जाम के सेंटर पे जब जा रहे हो या एग्जाम वाले दिन पे सुबह लेक्चर नहीं देखना, सिर्फ नोट्स। तो आपने दो बार थियरी के लेक्चर देखना चाहिए, भलिया वन पॉइंट फाइव पे देखो, जिस पे देखना है देखो, दो बार थियरी के लेक्चर देखना चाहिए जो अपलोड होंगे। एंड उसके बाद एग्जाम सेंटर जाओगे पेपर देने के, पेपर वाले दिन आपने थियरी का जो पीडीएफ है वो पूरा का पूरा पीडीएफ एक बार देखना है। तो इससे आपका तीन बार रिवीजन होगा और आपके बीस मार्क्स शॉर्ट शॉर्ट हो जाएंगे। ठीक है, थियरी इग्नोर बिल्कुल नहीं करके जाना। तो राजा ये आपका सीक्वेंस है रिवाइज करने का। चाणक्य नीति के लिए रुक सकते हो तो वेल एंड गुड, चाणक्य नीति के साथ करते चलो तो आपका बहुत अच्छा रिवीजन होगा। लेक्चर देखा, सम्स किया, लेक्चर देखा, सम्स किया, लेक्चर देखा, सम्स किया, या तो ये पॉलिसी अडॉप्ट करो। और अगर आपको ऑलरेडी बहुत अच्छा आता है, जो भी चैप्टर आपको अच्छे से आता है उस चैप्टर का आपने देखा नहीं देखा, ये आपकी इच्छा है, बट रिवीजन जरूर करना। Sir cash book and subsidiary book उसका क्या? बेटा देखो, cash book and subsidiary book को मैं थियरी का पार्ट मानता हूं, मैं थियरी का पार्ट मानता हूं, ठीक है, क्योंकि उसमें बहुत सारी थियरेटिकल बातें होती है, कौन सा किस में जाएगा और इक्का दुक्का क्वेश्चन होता है, तो मैं उसे थियरी का पार्ट मानता हूं। तो जो मेरा थियरी लेक्चर है वो उसके अंदर कवर होगा, ठीक है। इसके अलावा ये चीज को इग्नोर नहीं कर सकते हो। अगर आप खुद से कर रहे हो तो एट फोर टू करना, बट अगर आपने चाणक्य नीति और इंपॉर्टेंट पीवाईक्यूज देखे तो उसके बाद जब आप ये सॉल्व करोगे तो आपको लगेगा हाँ यार ये तो ऑलरेडी लेक्चर्स में कर लिया है, हाँ यार ये तो मेरे को आता है, हाँ ये ऑलरेडी मैं लेक्चर में कवर हो चुका है। ठीक है राजा, भटकना मत, कि ये भी कर लेता हूं, वो भी कर लेता हूं, ये भी कर लेता हूं, वो भी कर लेता हूं, भटकना मत। सीधा सीधा रास्ता है, उबड़ खाबड़ नहीं है, स्पीड ब्रेकर नहीं है, जबरदस्ती स्पीड ब्रेकर मत डालना कि यार मैं अपना कर लेता हूं, मैं ये चैप्टर को पहले दौड़ा लेता हूं। ट्राई करो आप इसको स्टिक कर सको। ठीक है राजा, सॉलिड है, चल that's all for the day guys, love you all, bye bye, take care. This is CA Rishabh Arora signing off. मिलते हैं for another strategy video very soon. Love you all, bye bye, take care.